हम नास को अडॉप्ट करना चाहते हैं को अडॉप्ट करेंगे और यही डिसीजन को वह अपनी बेटी नहमत के साथ कंफेस करते हैं कि हमने डिसीजन लिया है कि हम माव्ट करने वाले है और आपको एक रियल सिस्टर भी मिल जाए की जिसको सुन कर नहमत थोडी घबरा जाते हैं कि आखिर नहमत ऐसा क्यों बोल रही है वहीं दूसी तरफ हम देखेंगे कि नाज जो है वो नहमत की खुशियों से बहुत जादा परिशान है और उनी से ही सैड और जैलिस होकर वो नहमत की साइकल पे पत्थर माल कर उसे तोड़ देती है और वहां से चली जाती है फिर जैसे ही वहां पर नहमत आती है और नहमत अपनी तूटी हुई साइकल देखती है तो वो पूछने लगती है कि आखिर मेरी साइकल किसने तोड़ी है और वो अपनी साइकल को लेकर बहुत जादा परिशान हो जाती है वेल वहीं पे फते बेटकर यही सोच रहा होता है कि आखर यह कैसे हुआ इतने में कोई शक्स आता है और फते से बोलता है कि जो लड़की रो रही है उसी नहीं यह साइकल तोड़ी है वेल फते इस दोरान समझ जाता है कि इस साइकल के तोड़ने के पीछे कोई और नहीं बलकि नाज ही है और अब वो समझने लगा है कि कहीं ना कहीं नाज थोड़ा भूत नहमत से चिरती है वेल अभी देखना काफी जादा इंट्रेस्टिंग होगा कि इस जलन को और इस इंसिक्योर्थी को कैसे फते और तेजो हटा पाते हैं और क्या वाकिए फते और तेजो नहमत की तरह ही नाज को प्यार दे पाते हैं वेल वो तो अपकमिंग ट्रैक में ही पता चलेगा तिल देन लाइक शेर और शब्सक्राइब टो आर चानल